अच्छा, हमारी दुनिया में टोटल सात कॉन्टिनेंट हैं, सात खुश्की के टुकड़े हैं। अ, जैसे आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, एशिया सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। उसके बाद और कॉन्टिनेंट हैं काफ़ी सारे। एशिया के साथ यूरोप आता है, अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया है, नॉर्थ अमेरिका है, साउथ अमेरिका है, एंटार्क्टिका है। ये टोटल सात कॉन्टिनेंट हैं जहाँ पे ये जो सात हैं खुश्की के टुकड़े हैं, बर्रे आज़म कहा जाता है इनको उर्दू में। और इसके इर्द गिर्द जो है ये पानी है, ये इनको ओशन कहते हैं और इंग्लिश उर्दू में इसको बहर कहते हैं। ये जो पानी का जो बड़ा टुकड़ा होता है ना, इसको ओशन कहा जाता है और उर्दू में बहर कहते हैं। और जो छोटा समंदर होता है उसको सी बुही और उर्दू में बुहिरा कहा जाता है। तो इस चीज़ का आपको पता होना चाहिए। आज हम एक कॉन्टिनेंट स्टार्ट करते हैं साउथ अमेरिका से। आज हम साउथ अमेरिका के बारे में पढ़ेंगे। South America, South America continent, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। इसमें टोटल चौदह कंट्रीज आती हैं। चौदह कंट्रीज South America Continent में चौदह कंट्रीज आती हैं। हम हम एक एक कंट्री को डिटेल में स्टडी करेंगे। तो इसकी जो पहली कंट्री है ये है Venezuela. Venezuela South America continent के जो नॉर्थ में कंट्री आती है इसको वेनेजुएला कहा जाता है, वेनेजुएला। अब जो वेनेजुएला कंट्री है, ठीक है, इस कंट्री के नाम में ही आपको एक हिंट मिल रहा है, वेनेजुएला यानी कि जू, चिड़ियाघर। जब आप कभी चिड़ियाघर जाते हैं तो अक्सर लोग अपनी कार में जाते हैं। तो वेनेजुएला जो है, आप ऐसा समझ लें कि एक चिड़ियाघर है और हमने चिड़ियाघर में जाना है, एक कार में जाना है। इसी से ही इसका कैपिटल बनता है। वेनेजुएला का कैपिटल आपने याद रखना है कार से, कार से यानी कि काराकस, कैराकस। तो वेनेजुएला का जो कैपिटल है वो है कैराकस, ये आपको पता होगा, कुछ लोगों के लिए नया होगा। तो वेनेजुएला का जो कैपिटल है ये है कैराकस। ये आपको एक चीज़ पता चल गई है कि हम जू के अंदर चिड़ियाघर में कार में जाते हैं तो उसका कैपिटल है कार कैराकस। अब जब आप चिड़ियाघर जाते हैं, ये एक छोटी सी कहानी है, अगर इसको समझ लेंगे तो वेनेजुएला में जितनी चीज़ें हैं वो आपको क्लियर हो जाएंगी।
वेनेजुएला जो कंट्री है, जब आप आप समझ लेंगे एक चिड़ियाघर है क्योंकि इसमें ज़ू आता है। आप जब इसमें कार में जाते हैं तो चिड़ियाघर में जब आप एंटर होते हैं तो कुछ चीज़ें आपके सामने आती हैं। सबसे पहले आप एक लेक को देखेंगे, लेक, झील। झील का नाम होता है मारा शेबू लेक, मारा केबू लेक। सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, आप सिंपल ये स्टोरी को सुनें। वेनेजुएला के अंदर एक सबसे पहले जब आप आ, समझ लें कि एक चिड़ियाघर है, चिड़ियाघर में आप कार में जाते हैं, कैराकस वेनेजुएला का कैपिटल है। जब आप चिड़ियाघर के अंदर जाते हैं तो आपको सबसे पहले एक झील दिखती है, एक लेक दिखती है, उसका नाम है माराकेबू लेक। और थोड़ा सा आप आगे जाएंगे तो एक दरिया दिखेगा आपको, एक रिवर दिखेगा, उसका नाम है Orinoco river. Maracaibo lake, Orinoco river. और इसके बाद आप थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो आपको एक झील नज़र आए, आपको एक झील नज़र आएगी, आपको एक वाटरफॉल नज़र आएगी। वाटरफॉल, वाटरफॉल यानी कि आबशार, झील नहीं, झील हमने पहले कवर कर ली है, लेक को झील कहते हैं। तो लेक हमने माराकेबू देखी, रिवर हमने देख लिया ओरिनोको रिवर। अब हम आबशार को देखेंगे तो वाटरफॉल जो है यहाँ पे हमें नज़र आएगी। याद रखिएगा जो वाटरफॉल होती है वो हाइट से आती। तो यहाँ पे जो वेनेजुएला के अंदर एक वाटरफॉल है वो दुनिया की सबसे हाईएस्ट वाटरफॉल है, उसको एंजल वाटरफॉल कहा जाता है। और जो एंजल वाटरफॉल है इसकी हाइट पेपर में आती है 979 मीटर्स। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। दोबारा से बताना चाहूँगा, वेनेजुएला का कैपिटल कैराकस है। जब आप इसके अंदर जाते हैं तो सबसे पहले आपको लेक मिलती है, लेक माराकेबू। उसके पास एक, उसके बाद एक दरिया आपने याद रखना है, ओरिनोको रिवर है। उसके बाद आपने एक चीज़ और याद रखनी है, एक आबशार है, एक वाटरफॉल है जिसका नाम है एंजल वाटरफॉल, जो दुनिया की हाईएस्ट वाटरफॉल है। इसकी हाइट है 979 मीटर्स। ये तीन चीज़ें कवर करने के बाद थोड़ा सा आप और आगे जाएंगे तो आपको एक माउंटेन रेंज, एक पहाड़ी सिलसिला नज़र आएगा। पहाड़ी सिलसिला जो वेनेजुएला के अंदर है ये दुनिया का सबसे लंबा पहाड़ी सिलसिला है, longest mountain range in the world. Paper में सवाल आता है longest mountain range in the world, तो वो कौन सी माउंटेन रेंज है, उसको कहते हैं Andes mountain range. Andes mountain range Venezuela से स्टार्ट होती है और काफ़ी सारी और कंट्रीज़ को कवर करती है और अपने इख्तिताम अर्जेंटीना पे जाके ख़त्म हो जाती है। वेनेजुएला के अंदर एक माउंटेन रेंज है जिसको एंडीज़ माउंटेन रेंज कहते हैं। ये जो पहाड़ी सिलसिला है ये वेनेजुएला से स्टार्ट होता है और ये दुनिया का लॉन्गेस्ट पहाड़ी सिलसिला है। अब हम देखते हैं वेनेजुएला से रिलेटेड इसका डाटा। वेनेजुएला कैपिटल इसका कैराकस है। मैंने अभी आपको बताया कि आपने इसका कैपिटल कैसे याद रखना है। वेनेजुएला के नाम में ही जू आता है, तो जू में हम कहाँ किस पे जाते हैं, कार में जाते हैं। इसका कैपिटल है कैराकस। इसकी करेंसी बोलीवार है। बोलीवार अगर आप याद रखना चाहें, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप इसको जहन नशीन फिर भी कर लें।
इसमें एक माउंटेन रेंज आती है जो दुनिया की सबसे लंबी माउंटेन रेंज है, दुनिया का सबसे लंबा पहाड़ी सिलसिला है, इसको एंडीज कहते हैं। मैंने आपको एक वाटरफॉल के बारे में बताया था, एंजल वाटरफॉल दुनिया का हाईएस्ट वाटरफॉल है, इसकी हाइट है 979 मीटर्स। याद रखिएगा जो वाटरफॉल होती है वो हाइट से गिरती है, तो ये जो एंजल वाटरफॉल है ये दुनिया का हाईएस्ट वाटरफॉल है, इसकी हाइट है 979 मीटर्स। उसके बाद एक दरिया यहाँ पे बहता है, उसको ओरिनोको रिवर कहते हैं। ये चीज़ें पेपर में आई हुई हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। उसके बाद एक लेक है, लेक माराकेबू, इसको लेक माराशेबू भी कहते हैं। अ, लेकिन सबसे अहम बात वेनेजुएला से रिलेटेड, वेनेजुएला फेमस क्यों है, वेनेजुएला को लोग क्यों जानते हैं? वेनेजुएला के बारे में आपने एक चीज़ याद रखनी है, दुनिया का लार्जेस्ट ऑयल रिजर्व रिजर्वर्स जो कंट्री है, रिजर्विंग जो कंट्री है, ऑयल रिजर्व्स, दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल रिजर्व्स जो कंट्री है वो वेनेजुएला है। इसका फैक्ट आप, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। वेनेजुएला के बारे में आपने ये फैक्ट याद रखना है, largest oil reserves reserves in the world, दुनिया की सबसे ज़्यादा ऑयल रिजर्व्स रखने वाली कंट्री, ठीक है। अच्छा, आप मुझे बताएं इसके बारे में, मुझे ये चीज़ें बता दें, क्या कहते हैं बुशरा, मारूफ, मुझे आप बोल के बताएं। रिमशा, सईदा आमना, तहमीना, आपको वेनेजुएला की समझ आई? वेनेजुएला के बारे में मुझे बताएं ताकि हम इसको आगे कंटिन्यू करें। अ, इसके बारे में मुझे बता दें। अ, ये जो लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है, एंडीज माउंटेन रेंज, ये दुनिया की लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है। वेनेजुएला से स्टार्ट होती है और ये एंड होती है अर्जेंटीना पे। जब हम अर्जेंटीना आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा वहाँ पे इसका इख्तिताम है, तो ये वहाँ पे <laughs> ज़्यादा आपको क्लियर हो जाएगा। और, और बाकी मुझे बता दें यहाँ तक अगर कोई इशू है तो। ठीक है, क्लियर है। अ, देखें, मैंने आपको अ, शुरू से बताया वेनेजुएला के बारे में। इसका कैपिटल आपने जू से याद रखना है, कार में जाते हैं चिड़ियाघर में तो कैराकस है, और यहाँ पे एक लेक है, लेक माराकेबू, और दरिया है ओरिनोको रिवर। आपको एक वाटरफॉल लाजमी याद रखनी है, और वाटरफॉल हमेशा हाइट से गिरती है। एंडीज, ये जो एंजल वाटरफॉल है ये दुनिया की हाईएस्ट वाटरफॉल है, इसकी जो हाइट है वो आपने लाजमी याद रखनी है, 979 मीटर्स पेपर में आती है। और एक पा, पहाड़ी सिलसिला जिसको माउंटेन रेंज कहते हैं, वेनेजुएला में है, और ये दुनिया का लॉन्गेस्ट पहाड़ी सिलसिला है, लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है, इसका नाम है एंडीज माउंटेन रेंज। ये दुनिया की लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है, ये आपने याद रखनी है। वेनेजुएला से शुरू होती है और इसका इख्तिताम होता है अर्जेंटीना पे। अब हम आगे चलते हैं।
अगली कंट्री बिल्कुल इसके साथ इसका जो हमसाया कंट्री है वो है, कौन सी कंट्री हो सकती है? देखें ये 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 देखें, ये जो कंट्री है ना, ये एक कॉलम में है, बिल्कुल कॉलम में, ये एक कॉलम में है। आपने ऐसे याद रखना है कि वेनेजुएला के बिल्कुल साथ जो कंट्री पड़ती है वो एक कॉलम में है, एक कॉलम में आती है। तो ये जो कंट्री है इसका नाम है Colombia, Colombia, Colombia country, Colombia, ठीक है। इसका कैपिटल आपने अ, इसका इस कंट्री का नाम है कोलंबिया और इसका कैपिटल आपने याद रखना है बी से, बोगोटा। कंट्री का कैपिटल है बोगोटा। और कंट्री का कंट्री की करेंसी आप या अगर कंट्री की करेंसी भी आप याद रख लें, पीसो, ठीक है। कैपिटल आपने याद रखना है कोलंबिया का बी से, इसका कैपिटल है बोगोटा। इस कंट्री का कैपिटल है बोगोटा। और सी से बन अ, ये जो है ना कोलंबिया कंट्री, ये सी से शुरू होती है और एस की आवाज़ देती है। कोलंबिया कंट्री जो है ये सी से शुरू होती है, एस से एस की आवाज़ देती है। तो यहाँ से एक फेमस सिंगर आपने याद रखना है, फेमस सिंगर आपने याद रखनी है बल्कि शकीरा, वक्का वक्का वाली, जिसने सॉन्ग गाया था जब पहली दफ़ा अफ्रीका, साउथ अफ्रीका में 2010 में फीफा का वर्ल्ड कप हुआ था। तो कोलंबिया एक कॉलम में कंट्री आती है, बिया से इसका कैपिटल याद रखना है बोगोटा और करेंसी पीसो है। इसकी फेमस पर्सनैलिटी शकीरा। अगली कंट्री ये वाली, हमने वेनेजुएला कवर कर लिया, कोलंबिया कवर कर लिया, अब इस कंट्री को कवर करना है। ये जो कंट्री है ना, ये है डोर, एक्वाडोर। आप सब अपने घर का दरवाज़ा तो बंद करते होंगे, आप सब दरवाज़ा छोड़ देते हैं। जब हम अपने घर का दरवाज़ा छोड़ देते हैं, यानी कि दरवाज़ा डोर, डोर को छोड़ देते हैं, तो वो क्विट यानी कि क्विट कर देते हैं, छोड़ देते हैं। जब हम डोर का यानी कि घर का दरवाज़ा क्विट कर देते हैं, छोड़ देते हैं, तो वो खुद ब खुद बंद हो जाता है। तो याद रखिएगा ये जो कंट्री है इसमें इस, इसमें डोर आता है, एक्वाडोर। एक्वाडोर का कैपिटल आप क्विट से याद रखेंगे, क्विटो, ठीक है। एक्वाडोर का जो कैपिटल है वो क्विटो आपने याद रखना है क्विट से। और ये जो एक्वाडोर है, डोर इसमें सिंगल आएगा, डबल ओ नहीं आएगा। एक्वाडोर जो कंट्री है इसमें डोर आता है, तो आपने याद रखना है हम अपने दरवाजे को क्विट करते हैं, छोड़ देते हैं ताकि वो बंद हो जाए। तो एक्वाडोर का कैपिटल बनेगा क्विटो। इसकी करेंसी भी अगर आप याद रखना चाहें तो डॉलर है, ठीक है, डी ओ डॉलर, ठीक है, डी ओ डोर से ही डॉलर बनता है। तो ये है हमारी तीसरी कंट्री। पहली हमने <clears throat> Venezuela पढ़ी, दूसरे नंबर पे हमने कोलंबिया पढ़ी और तीसरे नंबर पे है एक्वाडोर। अगली कंट्री अच्छा, यहाँ पे एक आइलैंड भी है बहुत फेमस, गलापागोस आइलैंड। एक्वाडोर का एक आइलैंड है, एक जजीरा है बिल्कुल इसके साथ, गलापागोस आइलैंड। ये वो जजीरा है जहाँ पे डार्विन ने अपनी थ्योरी पेश की थी। वो यहाँ पे आया था इंग्लैंड से और उसने यहाँ के स्पीशी स्पीशीज़ को देखा था। उसने कहा था कि यहाँ के जो जानदार हैं वो दूसरी दूसरे जानदार से मुख्तलिफ हैं। तो उसने अपनी एक थ्योरी पेश की थी, थ्योरी ऑफ इवेल्युएशन। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। एक्वाडोर से इतना ही। अब हम नेक्स्ट कंट्री की तरफ मूव करते हैं। अगली कंट्री है हमारे पास ये वाली, ये है पीरू। आप अगर इस कंट्री को देखें तो बिल्कुल पी बनता है, पी, पी से पीरू, ठीक है, पीरू। अब आपने एक लड़की का नाम याद रखना है, आपने याद रखना है एक लड़की है जिसका नाम है पीरू और वो लड़की लिमका पीती है, ठीक है, लिमका। पीरू कंट्री का कैपिटल आपको याद रखना पड़ेगा इसी से ही कि एक लड़की है जिसका नाम है पीरू और वो लिमका पीती है। लिमका में से जब हम के को हटा देते हैं तो वो बनता है लीमा। पीरू कंट्री का कैपिटल है लीमा। पीरू कंट्री का कैपिटल है लीमा, लीमा, ठीक है। पीरू कंट्री का जो कैपिटल है वो है लीमा। अब लड़की जो है उसका कैप, उस कैपिटल आपको याद हो गया पीरू कंट्री का लीमा, ठीक है। उसके बाद आपको इसकी करेंसी याद रखनी है। तो लड़की की क्या कहते हैं, जो शूज़ होता है, सोल होती है, तो उससे सोल से आपको इसकी करेंसी याद रखने में मदद मिलेगी। सोल, एस ओ एल, ठीक है। तो इसको इसी तरह से अगर आप याद रखेंगे तो आसानी होगी। इन जितना ट्रिक्स के साथ याद रखेंगे उतनी ज़्यादा आसानी होगी। ये चीज़ें याद रहती हैं, कभी भूलती नहीं है, वरना ये चीज़ें अक्सर भूल जाती हैं। तो इनके लिए ट्रिक्स ज़रूरी हैं। पीरू का आपको पता चल गया, एक लड़की है लिमका पीती है, लिमका में से के को हटा दो तो लीमा बन जाता है, और बाकी सोल का मैंने आपको बता दिया है। पीरू कंट्री जो है, यहाँ पे एक याद रखिएगा, याद रखिएगा एक चीज़ कि दुनिया में सात तरह के अजूबे हैं जिनको सेवन वंडर्स कहा जाता है। दुनिया में पेपर में सवाल आता है कि दुनिया में कितने वंडर्स हैं, सेवन वंडर्स हैं जिनको सात अजूबे कहा जाता है। अब ये जो सेवन वंडर्स हैं ये डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स की डिफरेंट कंट्रीज में हैं। तो एक जो सेवन वंडर है वो पीरू के अंदर भी आता है, उसका आपने या, नाम याद रखना है पीचू। पी से पीरू है और पी से पीचू है। मैंने इसको रिलेट किया है, पी से पीरू, पी से पीचू। इसका पूरा नाम है माचू पीचू। पेपर में सवाल आएगा माचू पीचू कहाँ पे है, क्या है? माचू पीचू एक सेवन वंडर है, ये पीरू के अंदर आता है। तो ये लेक हम बाद में डिस्कस करते हैं। एक सेवन वंडर है माचू पीचू, ये आपके सामने है माचू पीचू। ये माचू पीचू जो है यहाँ का सेवन वंडर है। यहाँ पे एक सेवन वंडर है माचू पीचू। तो अगर पेपर में सवाल आता है माचू पीचू कहाँ पे है, तो आपने पीचू से याद रखना है पीरू, पीरू में है। माचू पीचू सेवन वंडर पीरू में आता है। उसके बाद एक यहाँ पे डैम भी आता है। Past Papers में सवाल जो जो आए हुए हैं वो सारे आपको करवाए जा रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेटेड लेक्चर है, तो ये चीज़ आपने मिस नहीं करनी। पीरू के अंदर एक डैम आता है जिसको बोशीन डैम कहते हैं, तो इस बोशीन डैम को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं लेक की, लेकिन लेक की बात बाद में करते हैं, ठीक है, बाद में करेंगे। अब आपको पता चल गया एक लड़की है जिसका नाम पीरू है, लिमका पीती है, लिमका में से के को हटा दो तो लीमा बनता है। हमें पता चल गया कि पीरू के अंदर एक माचू पीचू भी है और एक बोशीन डैम भी है। अब लड़की का कोई हस्बैंड भी होगा, तो हस्बैंड का नाम आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब हस्बैंड जो है वो आगे आता है, हमें लड़की का नाम पता चल गया, अब उसके हस्बैंड का नाम भी देखेंगे। उसका हस्बैंड जो है वो बोलता बहुत ज़्यादा है, उसका नाम हमने रख दिया बोलीविया। ये है लड़की का शोहर बोलीविया, बहुत ज़्यादा बोलता है बोलीविया। तो ये बोलता बहुत ज़्यादा है, इसको हमने नाम दे दिया बोलीविया। अब जो इसकी, अब जो बोलीविया है ना, याद रखिएगा, जो ये बोलीविया, अगर आप बोलीविया जाते हैं तो बोलीविया का एक शहर है बहुत ज़्यादा हाइट पे है, आपको वहाँ पे सांस लेने में थोड़ी सी मुश्किल पेश आएगी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हाइट पे है। बोलीविया का जो शहर है एक लापाज कहा जाता है उसको, एल इसमें आता है तो एल से आप याद रख लीजिएगा लापाज, इसका कैपिटल है बेसिकली लापाज। जो बोलीविया का कैपिटल लापाज है, ये दुनिया का हाईएस्ट कैपिटल है, कैपिटल सिटी। पेपर में सवाल आता है कि लापाज किसका कैपिटल है, ये बोलीविया का कैपिटल है। लेकिन ये फेमस क्यों है? ये बहुत ज़्यादा हाइट पे है। दुनिया का सबसे हाइट पे जो कैपिटल है, जो शहर है, वो लापाज है। पेपर में सवाल आएगा वर्ल्ड हाईएस्ट कैपिटल सिटी, आप कहेंगे लापाज, क्योंकि लापाज बहुत ज़्यादा हाइट पे है, इस वजह से ये बहुत ज़्यादा फेमस है, ये पेपर में आता रहता है। उसके बाद जो मेन बात करनी है, अच्छा इसकी करेंसी है बोलीवियानो, इसी के नाम से याद रखिएगा। उसके बाद जो मेन बात है वो है लेक टीटीकाका, ठीक है, याद रखिएगा पीरू लड़की है, इसका कैपिटल मैंने बताया, पीरू लड़की जो है वो लिमका पीती है, के को हटा दो लीमा बनता है, इसका कैपिटल लीमा है। और इसके शोहर का नाम बोलीविया है, जो बोलता बहुत ज़्यादा है, उसका कैपिटल लापाज है, जो वर्ल्ड हाईएस्ट कैपिटल है। अब पीरू लड़की और बोलीविया जो लड़का है, इन दोनों की के दरमियान एक इनकी औलाद भी तो होगी ना, तो इनके दरमियान इनकी इनका जो बेटा है उसका ना वो छोटा सा है, टीटी सा है, छोटा सा काका है, टीटी सा काका है। और इनके दरमियान जो एक उसको लेक कहते हैं, कहते हैं बेसिकली पीरू और बोलीविया के दरमियान एक लेक पड़ती है जिसका नाम है लेक टीटी काका। अब ये जो काका है ये के से नहीं बनता, ये वाला काका सी से बनता है।
पीरू और बोलीविया के दरमियान एक लेक पड़ती है जिसको लेक टीटी काका कहते हैं। इस लेक का दूसरा नाम भी आता है पेपर में, ठीक है। तो ये है लेक टीटी काका, इसको नेविगेबल लेक भी कहते हैं। अगर पीछे जाएं तो मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है कि पीरू के अंदर एक लेक पड़ती है जिसको लेक टीटीकाका कहते हैं। इस लेक टीटीकाका का एक दूसरा नाम भी पेपर में पूछा जाता है, इसको नेविगेबल लेक भी कहते हैं। अब ये जो लेक टीटीकाका है ये क्यों फेमस है, याद रखिएगा पहली बात कि ये जो लेक टीटीकाका है ये पीरू और बोलीविया के दरमियान है। आपने याद रखना है टीटी से, टीटी का मतलब होता है छोटा सा, काका मतलब छोटा सा काका। अब ये लेक क्यों फेमस है, ये पीरू और बोलीविया के दरमियान तो आ रही है, ये फेमस क्यों है? ये दुनिया की हाईएस्ट लेक है। इससे आप याद रख लें कि जो छोटा सा काका होता है उसने हाइट में बड़ा होना होता है। तो जब भी लेक टिटिकाका आपके सामने आएगी आप कहेंगे कि पीरू और बोलीविया के दरमियान आती है और ये दुनिया की हाईएस्ट लेक है। इससे रिलेटेड आपको इस तरह से याद, इसको इस तरह से ही आपको याद रखना पड़ेगा, तो आपको आसानी हो जाएगी। अब हम अगली कंट्री की तरफ मूव करते हैं अपनी। हमने इसके शोहर को भी देख लिया जो बोलता बहुत ज़्यादा है, बोलीविया। इसका कैपिटल लापाज है जो दुनिया का हाईएस्ट कैपिटल सिटी है। यहाँ पे हम जब जाते हैं तो सांस लेने में थोड़ी सी तो मुश्किल होती है ना, इतना हाइट पे है जो जो। इसकी करेंसी याद रखिएगा बोलीवियानो। अब नेक्स्ट कंट्री की तरफ मूव करते हैं। तो ये जो कंट्री है ये देखें, क्या आपने कभी इस तरह की कंट्री देखी है, इतनी लॉन्ग इतनी नैरो? ये दुनिया की लॉन्गेस्ट और नैरोएस्ट कंट्री है। दुनिया में पेपर में सवाल आता है कि ऐसी कंट्री का नाम बताएं जो लॉन्ग है और नैरो है दुनिया में। दुनिया में सबसे लंबी और सबसे जो तंग गली, जो तंग जो तंग मुल्क है, यानी कि लॉन्गेस्ट एंड नैरोएस्ट कंट्री जिसको कहा जाता है वो है चिली। मिर्च, चिली। तो इस कंट्री का नाम है चिली। इस कंट्री का नाम है चिली, चिली कंट्री, ठीक है। तो चिली, अब इसका कैपिटल आपने याद रखना है, कैसे रखेंगे चिली का कैपिटल? सबसे पहले हमने ये तो देख लिया ये लॉन्गेस्ट और नैरोएस्ट कंट्री है, इसका कैपिटल कैसे याद रखें, सबसे बड़ा सवाल। तो चिली जो मिर्च है, आप सब चिली खाने से पहले सेंटी तो हो जाते हैं ना कि हमें मिर्च खानी पड़ेगी, कैसे खाएंगे इतनी सारी मिर्चें, सेंटी सेंटी हो गए पहले मिर्च खाने से पहले। तो आपने इसका कैपिटल याद रखना है सेंटियागो। चिली का कैपिटल है सेंटियागो, सेंटियागो। ये ट्रिक के साथ ही याद करनी है चीज़ें, ऐसे नहीं करनी, ऐसे भूल जाओगे। चिली का कैपिटल है सेंटियागो, ठीक है। इसकी करेंसी अगर आपने याद करनी है तो पीसो है, ठीक है। पैसा देंगे तो मिर्च लेंगे ना, तो चिली का कैपिटल सेंटियागो है और करेंसी है इसकी पीसो, ठीक है। उसके बाद मैंने बताया ये फेमस क्यों है कि क्योंकि ये दुनिया की लॉन्गेस्ट और नैरोएस्ट कंट्री है, इस वजह से ये बहुत ज़्यादा फेमस है चिली।
उसके बाद यहाँ पे एक डेजर्ट पड़ता है जिसको अटाकामा डेजर्ट कहते हैं, अटाकामा डेजर्ट, ठीक है। ये दुनिया का ड्राइएस्ट डेजर्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट डेजर्ट है ये। दुनिया का सबसे बड़ा जो डेजर्ट है वो है सहारा डेजर्ट, वो आता है अफ्रीका कॉन्टिनेंट के नॉर्थ में, वो दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट है। लेकिन यहाँ पे जो डेजर्ट है चिली में, ये अटाकामा डेजर्ट है। इससे रिलेटेड भी पेपर में बहुत सारे सवाल आते हैं। अटाकामा डेजर्ट जो है ये दुनिया का ड्राइएस्ट डेजर्ट है, driest desert in the world, Atacama desert, located in Chile, ठीक है। अच्छा, अ, अब मुझे बताएं यहाँ तक किसको समझ नहीं आई? हमने वेनेजुएला कर लिया, कोलंबिया कर लिया, इक्वाडोर कर लिया, इसका क्विटो हमने पढ़ा, पीरू, बोलीविया और चिली कर लिया। इससे रिलेटेड अगर कोई बात समझ नहीं आई, सही था हमने ऑल क्लियर। और कोई अ, और सबको समझ आ गई है? अ, जोहा और बाकी अ, अच्छा क्लियर। और बाकियों को समझ आ गई है? मुझे बता दें, लिख के बेशक बता दें। ठीक हो गया निमिषा, बाकी भी मुझे बता दें ताकि हम आगे अ, शुरू करें। ठीक हो गया तहमीना, चलें हम आगे शुरू करते हैं, अगली कंट्री की तरफ मूव करते हैं। अच्छा, अ, हम अ, थोड़ी देर की ब्रेक लेते हैं, अजान के बाद शुरू करते हैं। अच्छा, आगे शुरू करते हैं। अगली जो हमारी कंट्री है वो है अर्जेंटीना। अ, आमना मैं बाद में बताता हूँ आपको। अच्छा, अगली कंट्री है अर्जेंटीना। अ, अर्जेंटीना, सबसे पहले तो इसके नाम में तीन आ रहा है, टीना, तीन। अ, कुछ सालों के लिए तो ट्रिक है, उसके बाद शायद ये जीत जाए, जीत जाए दोबारा से। तो इसके नाम में आता है तीन, याद रखिएगा अर्जेंटीना ऐसी कंट्री है जिसने तीन दफ़ा फीफा का वर्ल्ड कप जीता है। इसके नाम से हमें पता चल गया, अच्छी बात है, तो अब ये भूलेगा नहीं। अर्जेंटीना का, अर्जेंटीना के बारे में याद रखिएगा कि इसने तीन दफ़ा फीफा का वर्ल्ड कप जीता है, क्योंकि इसके नाम में भी तीन आ रहा है। और दूसरी बात कि इसने अभी अभी जो वर्ल्ड कप हुआ है फीफा का 2022 के अंदर, तो ये अर्जेंटीना ने ही जीता है। इसके कैप्टन थे मेसी, जो आपको याद होंगे, वो अर्जेंटीना से ही हैं। रोनाल्डो पुर्तगाल से हैं, और पुर्तगाल ने याद रखिएगा अभी तक कोई भी फीफा का वर्ल्ड कप नहीं जीता। अर्जेंटीना के नाम में तीन आता है, इसने तीन दफ़ा फीफा का वर्ल्ड कप जीता है। यहाँ से दो फेमस दो फेमस फुटबॉल की पर्सनैलिटीज़ हैं, एक याद रखनी है आपने मेसी और एक याद रखना है डीगो मैराडोना। डीगो मैराडोना की डेथ हो चुकी है, उसकी डेट आप देख लीजिएगा डिगो मैराडोना की, कि इसकी डेथ कब हुई है, आप मुझे बताइएगा फिर। आगे चलते हैं, इसका कैपिटल। अब इसका कैपिटल कैसे याद रखें? इसका जो कैपिटल है आपने अब्बा से याद रखना है, अब्बा से। ए से तो अर्जेंटीना बनता है, और बी ए से क्या बनता है? बी ए से आपने याद रखना है ब्यूनस आयरस। अर्जेंटीना का कैपिटल आपने याद रखना है अब्बा से, ए से अर्जेंटीना, बी ए से ब्यूनस आयरस। इसका कैपिटल है ब्यूनस आयरस। इसकी करेंसी भी पीसो है। हमने पहले पढ़ी इसकी चिली की जो करेंसी है वो भी पीसो है, अर्जेंटीना की करेंसी भी पीसो है। इसका कैपिटल है ब्यूनस आयरस। ग्रासलैंड्स इंपॉर्टेंट, हर कॉन्टिनेंट में कुछ ना कुछ ग्रासलैंड्स पाए जाते हैं। जो साउथ अमेरिका में ग्रासलैंड्स पाया जाता है इसको पैम्पास कहते हैं, और ये अर्जेंटीना में पाए जाते हैं। अगर पेपर में सवाल आता है कि साउथ अमेरिका में कौन से ग्रासलैंड्स पाए जाते हैं तो पैम्पास। पैम्पास जो है ये जो एग्जैक्ट लोकेशन है इनकी, ये अर्जेंटीना है। तो अर्जेंटीना या साउथ अमेरिका में ग्रासलैंड्स का पूछ लेता है तो वो पैम्पास आपने बताना है, ये ग्रासलैंड्स हैं। फीफा वर्ल्ड कप तीन दफ़ा जीता है, इसके नाम में तीन आता है, अर्जेंटीन टीना, तो याद रखिएगा अर्जेंटीना तीन दफ़ा फीफा का वर्ल्ड कप जीत चुका है। रिसेंटली भी इसी ने 2022 में जीता है फीफा का वर्ल्ड कप, हर चार साल के बाद होता है। फीफा फीफा के बारे में आपने याद रखना है, अक्सर पूछ लेते हैं कि फीफा बनी कब है। फीफा में चार लेटर्स आते हैं, F I F A, FIFA. FIFA कब बनी होगी? 1904 में। फीफा 1904 में बनी है। इसका हेडक्वार्टर है ज्यूरिच, स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। और फीफा 1904 में बनी, लेकिन इसका जो पहला वर्ल्ड कप है वो 1930 के अंदर खेला गया। 1930 फीफा का पहला वर्ल्ड कप 1930 में खेला गया और वो जीता यूरुग्वे ने। अभी आगे अगली कंट्री यूरुग्वे है, तो यूरुग्वे ने फीफा का पहला वर्ल्ड कप जीता है। पेपर में सवाल आता है first country to win first world cup, first FIFA world cup, तो वो यही है यूरुग्वे। यूरुग्वे ने 1930 में पहली पहली दफ़ा फीफा का वर्ल्ड कप जीता और अभी तक वो चल रहा है। हर चार साल के बाद फीफा का वर्ल्ड कप आता है। अब अगले अगले साल जो आएगा वो 2026 के अंदर आएगा। करंट अफेयर्स से रिलेटेड कुछ सवाल बता देता हूँ। 2026 में जो फीफा का वर्ल्ड कप आएगा वो यूएसए, कनाडा और मैक्सिको में होगा। उसके बाद 2030 में फीफा का वर्ल्ड कप होगा पुर्तगाल, स्पेन और मोरक्को में। 2026 के अंदर फीफा का वर्ल्ड कप यूएसए, कनाडा और मैक्सिको में होगा और 2030 में ये फीफा का वर्ल्ड कप होगा पुर्तगाल, स्पेन और मोरक्को, और बाकी कुछ कंट्रीज और भी शामिल होंगी इसके अंदर। और 2034 के अंदर सऊदी अरेबिया करवा रहा है फीफा का वर्ल्ड कप, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये हैं कुछ करंट अफेयर से रिलेटेड सवाल जो आपको आ, मिल जाएंगे, गूगल पे मिल जाएंगे, इनको सर्च कर लीजिएगा।
इसके बाद मैंने इसकी कुछ पर्सनैलिटीज़ बताई हैं, एक मेसी, एक डीगो मैराडोना, ये दोनों फुटबॉल से रिलेटेड हैं। मैराडोना की डेथ हो चुकी है। अगली पर्सनैलिटीज़ मैंने यहाँ पे लिखी हुई है चे गुएरा। चे गुएरा के बारे में आपको पता होना चाहिए, ये यहीं पे पैदा हुआ था अर्जेंटीना में। ये एक रेवोल्यूशनरी है, एक इनकलाबी है। इसने दुनिया में इनकलाब लाना चाहा था। अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन था। अमेरिका ने इसको मरवा दिया था क्यूबा के अंदर। ये गया ये इसको मरवाया था बोलीविया के अंदर। क्यूबा से रिलेटेड इस, इसका ताल्लुक है। जब ये पैदा हुआ था अर्जेंटीना में तो ये एक डॉक्टर बनना चाहता था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये इसने जब दुनिया के हालात देखे, यू इसने यूएसएसआर और यूएसए यानी कि अमेरिका अमेरिका के दरमियान जंग देखी, नज़रिए देखे, तो इसने चाहा कि मैं इनकलाब लाऊं। तो ये क्यूबा ये क्यूबा गया था। वहाँ इसकी मुलाकात होती है वहाँ के एक और बंदे के साथ, फिडल कैस्ट्रो के साथ। ये दोनों जेल में मिलते हैं। इसको उस वक्त जेल में बंद कर दिया जाता है। जब ये रिहा होते हैं दोनों दोनों की अच्छी दोस्ती होती है। उस वक्त फिडल कैस्ट्रो जो हैं क्यूबा के, वो उस वक्त हुक्मरान बन जाते हैं। इनको बेदख इनको वहाँ से निकाल देते हैं। तो ये जाते हैं क्यूबा, क्यूबा से जाते हैं बोलीविया। ये क्यूबा में ही होते हैं, वहाँ से बोलीविया जाते हैं। वहाँ पे इनको यूएसए की जो आर्मी है, जो यूएसए जो है वो मरवा देता है इनको। इनकी एक किताब के बारे में भी अक्सर अभी तक पूछा तो नहीं गया, लेकिन आपको आपको बता देता हूँ, द मोटरसाइकिल डायरीज इनकी किताब है। और ये चे गुवेरा वो बंदा है जो अयूब खान के दौर में दो दफ़ा पाकिस्तान भी आ चुका है। ये भी थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ। इसके बारे में बाकी मज़ीद आप सर्च कर लीजिएगा, क्योंकि बस आपको फ़िलहाल तो इतना ही पता होना चाहिए कि चे गुवेरा का ताल्लुक अर्जेंटीना से था और ये रेवोल्यूशनरी था। इसके बाद अगली कंट्री है यूरुग्वे। इसके बारे में मैंने आपको पहले बता दिया है कि ये फेमस इस वजह से है क्योंकि पहली दफ़ा फीफा का वर्ल्ड कप 1930 में इसी ने जीता था। इसका कैपिटल है मोंटीवीडियो। ये पेपर में बहुत दफ़ा आता है मोंटीवीडियो। इसका कैपिटल मोंटीवीडियो है, ठीक है, मोंटीवीडियो। इसमें यहाँ पे मैंने एम ए लिख दिया, एम ओ आएगा, M O N, Montevideo, वो आप करेक्ट कर लीजिएगा। इसकी करेंसी भी पीसो ही है। पहली दफ़ा फीफा का वर्ल्ड कप 1930 में इसने जीता था। अगली कंट्री पैराग्वे, यूरुग्वे, पैराग्वे। पैराग्वे का कैपिटल इतना फेमस है नहीं ना पेपर में अभी तक मैंने देखा है, लेकिन इसका कैपिटल आपको आना चाहिए, ठीक है, एसेंशन। पैराग्वे का कैपिटल याद रख लें, एसेंशन। इसकी करेंसी आपको गुआरानी, ठीक है। ये पेपर में आती नहीं है चीज़ें, लेकिन अगर आपने जीके को स्ट्रॉन्ग करना है तो आप अगर इंटरेस्ट है तो आप ये चीज़ें कर सकते हैं। पैराग्वे का कैपिटल है एसेंशन, करेंसी है गुआरानी। इंपॉर्टेंट नहीं है, पेपर में नहीं आती हैं चीज़ें, ठीक है, लेकिन अगर करनी है तो आप कर सकते हैं। उसके बाद उसके बाद ये देखें, ये जो है ये साउथ अमेरिका की सबसे बड़ी कंट्री है ब्राज़ील। ब्राज़ील, ब्राज़ील का कैपिटल आसान है, ब्राज़ीलिया है, लेकिन इसका निक नेम आपको, इसका अदर नेम आपको पता होना चाहिए, लंग्स ऑफ द अर्थ, ज़मीन के फेफड़े। क्यों कहा जाता है इसको lungs of the earth? Amazon, Amazon forest की वजह से, अमेज़न फॉरेस्ट की वजह से, क्योंकि अमेज़न फॉरेस्ट दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है जो यहीं पे बेस करता है सिक्सटी परसेंट, फोर्टी परसेंट वो दूसरी कंट्रीज में भी आता है। तो यहाँ पे अमेज़न फॉरेस्ट है, दुनिया का सबसे बड़ा जंगल, और यहाँ पे ही अमेज़न रिवर भी है, दुनिया का largest river, not longest but second, but second longest river in the world, Amazon river. तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है कि जो ब्राज़ील है इसको लंग्स ऑफ द अर्थ कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा रिवर है Amazon river, largest river. Paper में सवाल करता है largest river in the world, तो वो है अमेज़न रिवर। अगर वो पूछेगा कि longest river in the world, तो वो नाइल रिवर है। नाइल यानी कि नील रिवर, दरियाए नील जो इजिप्ट में है, मिस्र में है। लेकिन ये जो अमेज़न रिवर है ये लार्जेस्ट रिवर भी है और इसको सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर भी कहा जाता है। ठीक है, अब आगे आते हैं उसी पे ही। इसका कैपिटल आपने याद रखना है, ब्राज़ीलिया है, करेंसी रियाल है, और इसमें यहाँ अमेज़न रिवर है, दुनिया का सबसे बड़ा रिवर, अमेज़न फॉरेस्ट है, दुनिया का सबसे बड़ा फॉरेस्ट। अब ये अमेज़न अमेज़न हो रही हो रही है तो अमेज़न की बात कर लेते हैं। अमेज़न जो ई कॉमर्स से रिलेटेड जो वेबसाइट है अमेज़न, वो कब बनी? पेपर में उससे रिलेटेड भी सवाल आता है। अमेज़न उन्नीस सौ चौरानवे में बनी है। इसका जो फाउंडर है वो है जेफ बेजोस। ये अमेरिका के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, अमेरिका की स्टेट वाशिंगटन के अंदर। तो इसके बारे में आप आपने याद रखना है कि अमेज़ोन कब बनी, उन्नीस सौ चौरानवे में बनी है, 1994, और इसका जो फाउंडर है वो जेफ बेजोस है, अमेरिकन है, और इसका हेडक्वार्टर भी अमेरिका के अंदर है। ये पेपर में सवाल आते हैं काफ़ी दफ़ा अमेज़ोन से रिलेटेड। उसके बाद बीच, यहाँ पे दो बीचेस मैंने लिखी हुई हैं, कोपाकाबाना बीच और अगली बीच है कैजीनो बीच। ये दोनों Past Papers में आ चुकी हैं, ये दोनों PPSC के, FPSC के पेपर्स में आ चुकी हैं। ये बीचेस इंपॉर्टेंट हैं, जो चीज़ें पेपर में आ चुकी हैं वो चीज़ें आपने लाजमी करनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक, यहाँ पे कुछ सी पोर्ट्स भी हैं, बंदरगाहें भी हैं। एक है रियो डी जेनेरो, एक है सेंटोस। जो रियो डी जेनेरो जो सी पोर्ट है, जो बंदरगाह है, यहाँ पे उन्नीस सौ बयानवे नाइनटीन नाइन्टी टू के अंदर एक समिट हुआ था, एक इजलास हुआ था, उसको अर्थ समिट कहते हैं, रियो समिट कहते हैं। ये पेपर में बहुत दफ़ा आपको सवाल मिलेगा।
पेपर में सवाल आता है कि अर्थ summit also called Rio summit कहाँ पे कब हुआ था? ये उन्नीस सौ बयानवे में हुआ था और ये रियो डी जेनेरो ब्राजील के अंदर हुआ था। अगली सी पोर्ट है सेंटोस। सेंटोस क्या है? सेंटोस को कहते हैं coffee producing port. Coffee produce, ये जो है कॉफी पोर्ट है, सेंटोस कॉफी पोर्ट है। सेंटोस की वजह से ब्राजील का नाम पड़ गया कॉफी प्रोड्यूसिंग कंट्री। ये चीज आपने याद रखनी है। उसके बाद ब्राजील सबसे ज्यादा दफा, पांच दफा फीफा का टाइटल जीत चुका है। और इसका एक फेमस, इसमें दो पर्सनैलिटीज हैं, एक है नेमार और एक है पेले। नेमार, पेले। पेले की डेथ हो चुकी है उनतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस। अब पेपर में ये करंट अफेयर का सवाल है, ये पेपर में लाजमी आएगा। पेले की उनतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को डेथ हो चुकी है। इसका बहुत बड़ा किरदार है फीफा के वर्ल्ड कप्स में, जब ब्राजील ने जीते थे शुरू शुरू में तो इसका बहुत बड़ा किरदार था उसमें। और लास्ट अर्थ समिट नाइनटीन नाइंटी टू में आ, कहाँ पे हुआ था? रियो समिट भी कहते हैं इसको, ये रियो डी जेनेरो के अंदर हुआ था। ब्राजील दुनिया, ब्राजील साउथ अमेरिका की सबसे बड़ी कंट्री है। उसके बाद अगली कंट्री, अगली कंट्री है फ्रेंच गुयाना। एक चीज आपने याद रखनी है, जो साउथ अमेरिका है, साउथ अमेरिका में टोटल चौदह कंट्रीज आती हैं, जिसमें से बारह कंट्रीज सॉवरन हैं, खुद मुख्तियार हैं। लेकिन इसमें दो कंट्रीज ऐसी हैं जिन जिन पे किसी और कंट्री का कंट्रोल है, किसी और कंट्री की टेरिटरी है। उसमें से एक है फ्रेंच गुयाना। आपको इसके नाम से पता चल रहा होगा, फ्रेंच, फ्रेंच कहा जाता है फ्रांस के लोगों को, तो फ्रेंच गुयाना, यहाँ पे एक कंट्री पड़ती है साउथ अमेरिका में, फ्रेंच गुयाना। ये जो फ्रेंच गुयाना कंट्री है, ये टेरिटरी है फ्रांस की। इसका कैपिटल अगर करना चाहें तो कर लें, करेंसी करना चाहें तो कर लें, इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अगली कंट्री सूरीनेम। पूरी दुनिया में सत्तावन मुस्लिम कंट्रीज हैं, सत्तावन, सत्तावन मुस्लिम कंट्रीज हैं जिन्होंने अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन, एक तंजीम बनाई हुई है, ओ आई सी। उसमें से दो मुस्लिम कंट्रीज साउथ अमेरिका में पाई जाती हैं, एक है सूरीनेम और एक है गुयाना। ये है सूरीनेम कंट्री, सूरीनेम। इसका कैपिटल और करेंसी अगर करना चाहें तो कर लें, इंपॉर्टेंट नहीं है। सूरीनेम और गुयाना दो मुस्लिम कंट्रीज हैं जो साउथ अमेरिका में पाई जाती हैं, मुस्लिम कंट्री। अगली कंट्री गुयाना।
ये है गुयाना कंट्री, ये सुरीनेम और वेनेजुएला के साथ पड़ती है। ये भी मुस्लिम कंट्री है, इसका भी कैपिटल और करेंसी लिख दिया है, अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है। गुयाना एक मुस्लिम कंट्री है, capital George Town, currency euro, ठीक है, डॉलर, सॉरी करेंसी इसकी डॉलर है। उसके बाद आखिरी कंट्री साउथ अमेरिका की, जो कि एक टेरिटरी है जो कि ब्रिटिश के, यूके के कंट्रोल में है, वो ये कंट्री है। ये बेसिकली आइलैंड्स हैं, इसको कहते हैं फॉकलैंड आइलैंड्स। फॉकलैंड आइलैंड्स, इस आइलैंड के पीछे दो कंट्रीज की जंगें हुई थी, एक है यूके, एक है अर्जेंटीना। यूके और अर्जेंटीना की जंग हुई थी जिसको फॉकलैंड्स वॉर कहा जाता है। इस जंग को Falklands war between UK and Argentina in 1982, 1992 में फॉकलैंड्स वार हुई थी between UK and Argentina. UK ने कहा था कि फॉकलैंड्स आइलैंड मेरा है, अर्जेंटीना कहता था ये मेरे पास है तो ये मेरा है। तो ये जंग यूके ने जीती थी, तो इस पे आज यूके का भी, यूके का कंट्रोल है। तो मैंने कहा था साउथ अमेरिका में टोटल चौदह कंट्रीज हैं, जिसमें से बारह सॉवरन है, खुद मुख्तियार हैं, दो कंट्रीज ऐसी हैं जिसमें किसी और कंट्री का कंट्रोल है। पहली कंट्री फ्रेंच गुयाना पड़ी है जिसपे फ्रांस का कंट्रोल है, और अभी फॉकलैंड आइलैंड है जिसपे यूके का कंट्रोल है। इसी वजह से यहाँ पे जो करेंसी इस्तेमाल होती है वो भी पाउंड होती है। इसका कैपिटल स्टैनले, करेंसी है इसकी पाउंड। और फॉकलैंड्स वार हुई थी अर्जेंटीना और यूके के दरमियान उन्नीस सौ बयासी, नाइनटीन एटी टू, बयासी है, बयासी, नाइनटीन एटी टू, उन्नीस सौ बयानवे में रियो डी जेनेरो में समिट हुआ था। Nineteen eighty two war, Falklands war, ठीक है। तो ये है हमारा आज का साउथ अमेरिका। उम्मीद है ये लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। आ, कल से हम अगला कॉन्टिनेंट स्टार्ट करेंगे।